Hello everyone, welcome to EXAM FAVOURITE. EXAM FAVOURITE में आपका स्वागत है। तो आज हम अटेम्प्ट करने वाले हैं पटवारी के ओल्ड क्वेश्चन पेपर के 20 क्वेश्चन, जो 12 दिसंबर 2017 की सेकंड शिफ्ट के है और जिसका टॉपिक है रूरल इकोनॉमिक्स एंड पंचायती राज। तो आइए देखते हैं हमारी इस क्लास के क्वेश्चन आंसर। तो आज का हमारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र है? तो इसके ऑप्शंस है 5, 3, 4, 11। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ, 11। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंक सखी सामान्य रूप से एक है। तो इसके ऑप्शंस है एस एच जी सदस्य जो बैंक एजेंट के रूप में कार्य करता है, पंचायत लेखाकार, उप सरपंच, महिला ग्राम पंचायत सदस्य। इसका राइट आंसर हो जाता है option number first, S H G member who act as a bank agent. S H G सदस्य जो बैंक एजेंट के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास रिपोर्ट 2016 के अनुसार भारत का एच डी आई रैंक है। तो इसके ऑप्शंस है एक सौ उनतीसवा, एक सौ तीसवा, एक सौ इकतीसवा, एक सौ बत्तीस। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, एक सौ इकतीसवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मनरेगा के प्राथमिक उद्देश्यों में से एक है? इसके ऑप्शंस है अकुशल मजदूरों को गारंटीकृत मजदूर रोजगार प्रदान करके पुरानी गरीबी का परिचयन करना, भवन बांध, सार्वजनिक स्थानों की सफाई, कुशल इंजीनियरों को रोजगार। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अकुशल मज-, मजदूरों को गारंटीकृत मजदूरी रोजगार प्रदान करके पुरानी गरीबी का परिचयन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छता कार्य निम्नलिखित में से किससे अंतर्गत आता है? किसके अंतर्गत आता है? तो इसके ऑप्शंस है राज्य सरकार, ग्राम पंचायत, जिला पंचायत, जनपद पंचायत। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड, ग्राम पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे फार्म मैकेनाइजेशन डिवाइस कृषि मशीनीकरण उपकरण नहीं माना जाता है? तो इसके ऑप्शंस है बैल, इलेक्ट्रिक पंप, ट्रैक्टर, बुझाने का यंत्र। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बैल। Next question, Madhya Pradesh minor forest produce federation Madhya Pradesh लघु वन उत्पाद संघ द्वारा विपणन के उत्पादों के ब्रांड का नाम क्या है? इसके ऑप्शंस है Narmada Ayurvedics, Champa herbals, Vindhya herbals, Aranya Ayurvedics. तो इसका राइट आंसर है option number third Vindhya herbals. Next question, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का आरंभ किस वर्ष में किया गया था? तो इसके ऑप्शंस है 2001, 2005, 2009, 2013। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट 2001। Next question, NMAET निम्न के लिए प्रयुक्त होता है। तो इसके ऑप्शंस है new methods of agriculture and technology, national movement for agriculture and textiles, new materials for agriculture development, national mission on agriculture extension and technology. इसका राइट आंसर हो जाता है option number fourth, national mission on agricultural extension and technology. Next question, Aam Aadmi Bima Yojana को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करती है। तो इसके ऑप्शंस है ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीशियन, 48 पहचान वाले व्यावसायिक पेशेवर समूह, ग्रामीण भूमिहीन परिवार, शहरी क्षेत्रों में इंजीनियर्स, ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्र दोनों ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्रों में रहने वाले श्रमिकों को। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकेंड, 48 पहचान वाले व्यावसायिक पेशेवर समूह, ग्रामीण भूमिहीन परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतकरण योजना को से प्रतिस्थापित कर दिया गया था। तो इसके ऑप्शंस है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, सांसद आदर्श ग्राम योजना, भारत निर्माण, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। तो इसका राइट आंसर हो जाता है option number fourth, Deendayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana. Next question, संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत को व्यवस्थित करने का निर्देश देता है? तो इसके ऑप्शंस है अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 50, अनुच्छेद 48, अनुच्छेद 40। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ, आर्टिकल 40। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसके ऑप्शंस है 1992, 1995, 1999, 2010। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, 1992। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे गैर कृषि क्षेत्र गतिविधि के रूप में नहीं माना जाता है? तो इसके ऑप्शंस है हैंडलूम, वर्कशॉप की मरम्मत, डेयरी उद्योग, छोटा सड़क परिवहन। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, डेयरी उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री खेत तीर्थ योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसके ऑप्शंस है किसानों को तीर्थ यात्रा पर भेजना, किसानों और उनके परिवार को दक्षिण भारत की यात्रा पर भेजना, किसानों को आधुनिक कृषि केंद्रों पर विशेषज्ञों के पास भेजना, किसानों को अवकाश यात्रा पर भेजना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, किसानों को आधुनिक कृषि केंद्रों पर विशेषज्ञों के पास भेजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2015 में एक आईसीएआर अध्ययन रिपोर्ट के मुताबिक फलों और सब्जियों की फसल हानि के बाद फसल का घाटा होने का अनुमान है। तो इसके ऑप्शंस है 4% से कम, 1.58 टू 15.88% और 14.77, 45.65%, 15 to 43, 55 to 55, 55 point to 22%। इसका राइट आंसर है option number second. Next question, निम्नलिखित में से क्या ग्राम पंचायत सचिव का कार्य नहीं है? तो इसके ऑप्शंस है रिकॉर्ड और रजिस्टरों की मरम्मत, ग्राम सभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता करना, ग्राम सभा के प्रस्तावों को क्रियान्वित करने के लिए आवश्यक कदम उठाना, ग्राम सभा की बैठकों को कार्य विवरण तैयार करना। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड, ग्राम सभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, 2000 से अधिक आबादी वाले गांव के वित्तीय समावेश के कार्यक्रम का नाम बताइए। तो इसके ऑप्शंस है स्वावलंब, स्वाभिमान, स्वागत, समावेश। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड, स्वाभिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीएम का मुख्य कार्य क्या है? सॉरी, एटीएम एक का मुख्य कार्य क्या है? तो इसके ऑप्शंस है शोध एवं विकास, प्रौद्योगिकी की बिक्री, प्रौद्योगिकी कंपनियों की सहायता करना, प्रौद्योगिकी का प्रसार करना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ, प्रौद्योगिकी का प्रसार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। तो ऐसे ही क्लास देखने के लिए please subscribe this channel EXAM FAVOURITE। आइए देखते हैं हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन। मनरेगा के अंतर्गत पंचायतों में आयोजित किए जाने वाले ग्राम रोजगार दिवस का क्या उद्देश्य होता है? तो इसके ऑप्शंस है स्वयं रोजगार लेने के लिए गांव के लोगों को शिक्षित करना, किसानों के लिए रोजगार सृजित करना, गांव में रोजगार के अवसरों में सुधार, नौकरी की मांग और शिकायत निवारण दर्ज करना। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ, नौकरी की मांग और शिकायत निवारण दर्ज करना। सो गाइज, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.